आज हम कुछ प्रश्न पढ़ने जा रहे हैं। उन प्रश्नों का उत्तर अपनी कॉपी में लिखिए और ध्यान से सुंदर शब्दों में कीजिए। पहला प्रश्न है, शेर की बनाई कहानी लिखिए। दूसरा प्रश्न है, किन बातों से ज्ञात होता है कि माधव दास का जीवन संपदा से भरा था और किन बातों से ज्ञात होता है कि वह सुखी था? माधव दास के संगमरमर की नई कोठी बनवाई और उसके सामने सुहावना सा एक बगीचा भी लगवाया। इस प्रकार बच्चों, इन प्रश्नों के उत्तर दिए हुए हैं। आप इन्हें सुंदर लेख से अपनी नोटबुक में करने का अभ्यास कीजिए और उन्हें याद भी कीजिए। धन्यवाद।